नमस्कार साथियों, हम बात कर रहे थे कक्षा छः से कक्षा बारह के अंतर्गत हमारा राजस्थान राजस्थान अध्ययन और सामाजिक विज्ञान पुस्तक के बारे में। इन पुस्तकों के माध्यम से जो भी आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में आपके महत्वपूर्ण प्रश्न बनने वाले हैं तो जल्दी से इस सेशन को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में हंड्रेड परसेंट यहीं से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये जो प्रश्न है वो आर बी एस और एन सी आर टी के प्रमाणिक जो प्रमाणिकता के साथ आपको प्रस्तुत किए जा रहे हैं। जो पेपर सेंटर्स हैं वो यहीं से प्रश्न बनाते हैं, तो ये प्रश्न इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात कर रहे थे कक्षा सात का, जिसके बारे में प्रथम भाग भूगोल का था, भाग दूसरा जो सामाजिक और राजनीतिक जीवन से संबंधित था, हमने बात कर चुके थे। आज हम बात करेंगे भाग तीन के बारे में, इतिहास का पोर्शन, जिसमें रहेगा बाईसवां अध्याय जो है, जिसका नाम है राष्ट्रीय आंदोलन। राष्ट्रीय आंदोलन भारत से संबंधित है। भारत और राजस्थान में जो संदर्भ के बारे में बात करेंगे, भारत का क्या संदर्भ रहा था इनमें, तो उन तरीके से हम बात करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने ज़रूरतमंद दोस्तों तक शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बाईसवां अध्याय जो है उसका नाम आता है राष्ट्रीय आंदोलन। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन का क्या महत्वपूर्ण योगदान रहा था, उनके बारे में बात कर लेते हैं। प्रथम महत्वपूर्ण प्रश्न आता है, कांग्रेस की पहली बैठक कब व कहाँ की गई थी? तो अठारह सौ पिचासी में बम्बई के गोवालिया तालाब इलाके के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में जो है वो कांग्रेस की पहली बैठक की जाती है। अठारह सौ पिचासी में मुंबई में की जाती है। फिर प्रश्न आता है कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने अंग्रेज विरोधी असंतोष को वैधानिक रूप देने के लिए किस संस्था का गठन किया था? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसका गठन किया जाता है। कांग्रेस का जन्म कब हुआ था? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को मुंबई में कांग्रेस का जन्म होता है। कांग्रेस का पहला अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे उनको पहला अध्यक्ष बनाया गया था। कांग्रेस का जनरल सेक्रेटरी कौन था? तो ए ओ ह्यूम जो है वो कांग्रेस का जनरल सेक्रेटरी बनाया गया था। बाल गंगाधर तिलक ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ अखबारों में कौन सा लेख लिखे थे? तो मराठा व केसरी जो है वो लेख लिखे उनके द्वारा जाते हैं। उग्रवाद का जनक किन्हें कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को ही उग्रवाद का जनक कहा जाता है। होम रूल आंदोलन किसके द्वारा संचालित किया गया था? तो लोकमान्य जो बाल गंगाधर तिलक है उनके द्वारा संचालित किया जाता है होम रूल आंदोलन। बंग भंग कब किया गया था? तो 1905 में जो है वो बंग भंग किया जाता है। फिर दसवां महत्वपूर्ण प्रश्न आता है कि कांग्रेस का जो पक्ष अंग्रेजी पढ़ाई के अलावा हड़ताल आंदोलन व आर्थिक बहिष्कार का मार्ग अपना कर अपना चाहता था, वो किस नाम से प्रसिद्ध हुए थे? तो वो गरम दल के नाम से प्रसिद्ध हुए थे। इसी कड़ी में महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे तो आज वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, इस सेशन को यहीं पर अंत करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।